बात करते हैं आगामी संसद सत्र की, क्योंकि लोकसभा की बदली हुई तस्वीरों के बीच इस बार संसद का सत्र दिलचस्प होने वाला है, क्योंकि इसी सत्र में जहां स्पीकर चुना जाना है तो वहीं दूसरी तरफ विपक्ष भी सरकार को घेरने की प्लानिंग कर रहा है। संसद का ये जो सत्र है वो चौबीस जून से शुरू होगा और तीन जुलाई तक चलेगा। इस दौरान सत्ताईस जून को राष्ट्रपति का अभिभाषण होगा और वो संसद के दोनों सदनों को एक साथ संबोधित करेंगे। इस दौरान अठारहवीं लोकसभा के पहले सत्र में कुल नौ बैठकें होंगी और नए सांसदों की शपथ के साथ साथ स्पीकर और डिप्टी स्पीकर का फैसला भी इसी सत्र में हो जाएगा। संसद सत्र पर हमारे संवाददाता अक्षय राय की एक खास रिपोर्ट आपको दिखाते हैं।
मैं नरेंद्र दामोदर दास मोदी।
केंद्र में लगातार तीसरी बार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में nda की सरकार न सिर्फ बन चुकी है बल्कि एक्शन मोड में भी काम शुरू कर चुकी है। मंत्री अपना पदभार संभाल चुके हैं। अब बारी संसद में शक्ति प्रदर्शन की है, क्योंकि चौबीस जून से अठारहवीं लोकसभा का पहला सत्र शुरू होने वाला है, जिसके पहले दो दिन प्रोटेम स्पीकर सांसदों को शपथ दिलाएंगे। तो वहीं सत्र शुरू होने के दो दिन बाद यानी छब्बीस जून को लोकसभा अपने नए अध्यक्ष का चुनाव करेगी। वैसे आंकड़ों की बात करें तो nda के पास बहुमत से ज्यादा नंबर है। ऐसे में सत्ता पक्ष की कोशिश है कि स्पीकर का चुनाव सर्वसम्मति से हो जाए। इसे लेकर कल nda की एक बड़ी बैठक भी हुई। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह के आवास पर इस बैठक में bjp अध्यक्ष जे पी नड्डा के साथ nda के साथी दलों के नेता भी मौजूद थे। जानकारी के मुताबिक इस बैठक में स्पीकर और डिप्टी स्पीकर पद पर मंथन तो हुआ ही, साथ ही nda के अंदर स्पीकर पद को लेकर सहमति बनाने का भी प्रयास हुआ। nda के साथी दल पहले ही bjp को स्पीकर पद पर समर्थन देने का ऐलान कर चुके हैं।
देखिए, स्पीकर का पद सदन का सबसे ज़्यादा मर्यादित पद होता है और जो रूलिंग पार्टी है पहला अधिकार उसी का होता है उस पद के लिए। तो जो इंडी गठबंधन की जो मांग है या जो उनके बयान हैं वो आपत्तिजनक है। भारतीय जनता पार्टी या nda गठबंधन का पहला हक उस पद पर है और हमारी पार्टी का मानना है कि भारतीय जनता पार्टी गठबंधन की बड़ी पार्टी है, वो उसका अधिकार पहले है, इसलिए इस पर की गई कवायद बेकार है।
nda की इस बैठक में विपक्ष का सामना करने की रणनीति पर भी मंथन हुआ। दरअसल दो हज़ार चौदह के बाद इस बार विपक्ष पहली बार संसद, खासकर लोकसभा में इतनी मजबूत स्थिति में है। ऐसे में वो न सिर्फ स्पीकर पद पर अपना प्रत्याशी उतारने के मूड में है, बल्कि वो कई मुद्दों पर सरकार को घेरने की प्लानिंग भी कर रहा है। दरअसल कांग्रेस की तरफ से कहा जा रहा है कि डिप्टी स्पीकर का पद विपक्ष को मिलना चाहिए। यही नहीं, इस बार संसद सत्र के हंगामेदार रहने के पूरे आसार भी दिख रहे हैं, क्योंकि मजबूत विपक्ष नीट परीक्षा में हुई गड़बड़ी को लेकर सरकार को घेरने की पूरी तैयारी कर चुका है। तो वहीं जम्मू कश्मीर में बढ़ रहे आतंकी गतिविधियों को लेकर भी सरकार को घेरने की तैयारी है। वहीं विपक्ष दार्जिलिंग रेल हादसे, ई वी एम और मणिपुर हिंसा को लेकर भी सरकार को घेर सकता है। मणिपुर के मुद्दे पर तो कांग्रेस खासी हमलावर है। बीती लोकसभा में तो कांग्रेस मणिपुर के मुद्दे पर अविश्वास प्रस्ताव तक ले आई थी। ऐसे में इस बार वो इस मुद्दे पर सरकार को रियायत देगी, इसकी उम्मीद कम ही है।
भारत की संवेदनशील सीमा पर स्थित हमारा मणिपुर राज्य सालों से हिंसा की आग में जल रहा है। राजनीति के चलते बल्कि उस आग को और बढ़ाया जा रहा है। ये सब भाजपा अपने हित में कर रही है। कितने घर जल गए, कितने पूजा स्थल जल गए, पर parliament में कितने दिन तक कार्रवाई ठप गई, पर वार इस देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी, आपके कान पे जूं भी नहीं रही। मैं फिर आग्रह करूंगा, अनुरोध करूंगा कि प्रधानमंत्री जी अपनी जिद छोड़िए, मणिपुर जाइए, वहां के लोगों में विश्वास पैदा करिए।
यानी चुनाव भले ही खत्म हो चुके हो और मोदी थ्री पॉइंट ओ कामकाज भी संभाल चुकी हो, लेकिन संसद के बदले आंकड़ों का असर इस बार सत्र की कार्रवाइयों पर भी साफ नजर आएगा। ऐसे में bjp और nda एक मजबूत विपक्ष का सदन में किस तरह सामना करती है, ये भी देखने लायक होगा।
नरेंद्र मोदी के तीसरी बार प्रधानमंत्री बनने के बाद पहली बार संसद का विशेष सत्र चौबीस जून से शुरू हो रहा है, जो तीन जुलाई तक चलेगा। विपक्ष क्योंकि इस बार मजबूत स्थिति में है, विपक्ष चाहता है कि डिप्टी स्पीकर का पद उन्हें मिलना चाहिए। साथ ही साथ कई मुद्दों पर विपक्ष आक्रामक नीति अपना सकता है, जिसमें कि मणिपुर मसला भी शामिल है। साथ ही साथ रेल हादसों पर भी सरकार के वक्तव्य की मांग कर सकता है, जांच प्रक्रिया को आगे बढ़ाने की कवायद कर सकता है। देखना दिलचस्प होगा कि इस बार का संसद सत्र कितना हंगामेदार होता है और कितनी कार्रवाई सुनिश्चित की जा सकती है। हालांकि सब कुछ सरकार पर निर्भर करता है। कैमरामैन मोहित के साथ मैं अक्षय राय, भारत चौबीस, दिल्ली।